जैहिन सात्यों एक बार फिर से स्वागत आप का मैंड एक्जाम के यूटूब चैनल पर कैसे हैं आप सभी उम्मिद करता हूं आप सभी अच्छे होंगे पीडियो में सात्यों डीटेल्स से हम बात करेंगे CRPF Constable Tradesman Driver बढ़ती 2023 के बारे में जी हां सात्यों लगबग सभी राज्यों के physical, trade, document सात्य दोस्तों medical examination है वो complete हो चुके हैं जो भीयरती medically याइन दोस्तों ground fit हो चुके हैं अब उन सभी को बेसबरी से इंतजार है कि आखिर उनका final result कब तक आएगा और दोस्तों जो भीयरती कुछ point से नंबर से पहले जब आपकी first cut up लगेती उसमें रह गये हैं उनको इंतजार है कि आखिरी क्या आपकी second list आ सकती है क्योंकि काफी कम बच्चे है वो qualify way है तो उनको इंतजार है कि या तो क्या नहीं vacancy आएगी क्या क्या आपकी second list आ सकती है क्योंकि दोस्तों head costal ministry में देखा कि कई सारी आपकी list है वो CRP अपने जारी की यही स्थती उसमें भी देखने को मिली थी साथ में दोस्तों कब तक आपका इस बच्चे को complete कर लिया जाएगा कब तक आपकी joining आपको मिलने वाली है complete information दोस्तों इस वीडियो में हम आपको details से provide करवाने वाले हैं वीडियो अपके लिए काफी important रहेगा तो वीडियो को अंतक जूर देखेगा साती वीडियो को like share करना दोस्तों चैनल को subscribe करना भी बिल्कुल भी मत बूलेगा और कोई भी आपका सवाल है और जो साती है वो medically यह दोस्तों देख लेते हैं दोस्तों में complete information की बात करूँ तो दोस्तों लगबग सभी राजु के है वो आपकी physical trade और दोस्तों सभी चीज़ी पूरी हो चुकी है अब दोस्तों सबसे पहले में बात करूँगा आपकी second list को लेकर क्योंकि काफी ज़्यदा comment message call आ रहे थे इन बच्चों क selection अच्छे marks होने के बावजूद भी है उनको physical के लिए नहीं बुलाया गयाता है काफी बची operation है क्या second list आ सकती है क्योंकि दोस्तों जो आपकी SM की थी ने आपकी second और third list भी आई थी तो क्या CRPF tradesman में second list आ सकती है दोस्तों जो अभी तक का अनुमान है और दोस्तों जहां स SM मैंने जानका ही है उसके according है वो CRPF second list नहीं निकालेगा इसका मैं आपको एक region बता देता हूं जो region मेरे पास पता चला है और दोस्तों आप भी इस reason को अच्छे समझेंगे क्योंकि दोस्तों maximum SM में कई सरे आपको राजिये बता सकता हूं जिन में minimum cut-off marks में यानि दोस्तों 25, 30, 35 नमबर तक दोस्तों cut-off गई है यानि दोस्तों ये cut-off आपकी लगी थी उसके बावजूद भी बच्चे है वो यहां 10 गुना qualify किसी भी trade में किसी भी category में नहीं हो पाए है और दोस्तों इसमें 7-8 गुना बच्चे है वो पास हो पाए और वो भी यहां 50% attendance आपकी उस से भी सिर्फ 10% बच्चे ही पास हो पाए है यानि दोस्तों कई राजे में आपको ऐसे बता दूँ राजे छोटे नहीं कई ऐसी बड़े राजे हैं जहां तकड़ा competition होता है वहां भी सीटे खाली जा सकती है यहां सात्यों मैं example जहां सबसे ज्यादा competition देखने को मिलता है र हूँ तो राजतान में 113 वेकेंसी में driver का example ले रहा हूँ driver की 113 वेकेंसी थी और दोस्तों 113 को according है वो लगबग 1200 बच्चों को है वो physical trade के लिए बुलाया गया था इसमें से दोस्तों है वो 400 300 बच्चे है वो पलडे बुलाया गया थे 300 300 उसमें से 50% से भी यहां सात्यों यानि दोस्तों 1500 से भी नीचे attendance रही यानि बहुत कम attendance रही इसके बाद दोस्तों 50% से नीचे यानि 60 और 70 के बीच बच्चे पास वे physical में इससे दोस्तों बाद में 10 से 15 बच्चे disqualify वे यानि जो ratio था वो 50 के नीचे आ गया इसके बाद दोस्तों medical भी अच्छे level का है वो आ multiply कर लीजिए चार से इन दोस्तों चार दिन ट्रेड़ वा है तो 140 के आसपास हमें maximum ratio माल लेते हैं और दोस्तों vacancy मैंने आपको बताई 113 vacancy है तो 113 vacancy के according आपके 40 बच्चे पास में उस state में जहां competition हर भरती में एक तखड़ा competition देखने को मिलता है और बाकी UP का हाल भी यह ह से भी बूरा है किहार का ले लिजिए MP का ले लिजिए किसी भी state का ले ले लिजिए आप किसी भी आप बगर में बात करूं जैसे cook है water के रहे इमें तो फिर भी आपकी सीटे खाली रहनी की उम्मीद कम है इन राज्यू में प्रन्तों ऐसी जिन में थोड़ा सा हलका सा ट्र पर्षेंट की है कि आपकी second list जारी की जाएगी तो उम्मीद किसकी है सात्यों उम्मीद है new vacancy की जो दोस्तों 2025 में आएगी जी हां सात्यों 2025 में नई vacancy आने वाली है और दोस्ते एक नई vacancy bumper vacancy आपको है CRFF ट्रेडस्मेन की 2025 में देखने को मिलने वाली है second list की उम्मीद नई के बराबर है अगर दूसरी ये मुद्दा आता है कि क्या सर जो 140 बच्चे थे 113 seat है अगर किसी राज्य में seat खाली रह जाती है तो क्या उस seat को हम इन राज्यों में एड़ नहीं कर सकते ऐसा बिलकुल बिलकुल भी नहीं होगा यानि एक राज्य के सिटे दूसरी राज्य के अंदर है वो एड़ कर दी जाए क्योंकि दोस्तों नोटिफिकेशन की अकोर्डिंग सिर्फ आठ गुना बच्चे बुलाने थे प्रंदों उन्हें जोर करके है वो दस्गुना बलाए दस्गुना की दोस्तों जो ड्राइवर है ड्राइवर में दोस्तों अगर मैं बात कूँ तो चब्वीस सो अपकी वेकेंसी है उसके अकोर्डिंग है वो चब्वीस हजार बच्चे क्वालिफाई होने थे प्रंदों दोस्तों चिरफ आपने खुद डाटा देखा कि सिरफ पंदरा हजार बच्चे ही क्वालिफाई हो पाए डिफरेंस कितने का रहा ग्यारा हजार का दोस्तों डिफरेंस आपको देखने को मिला यानि दोस्तों यहां कमपटेशन तो यही कम हो गया यही स्तिव बाकी ट्रेड की भी देखने को मिले कि अटनेंस बहुत कम रही फिजिकल बच्चे ज्यादा डिस्कॉलिफाई वे, ट्रेड में ज्यादा डिस्कॉलिफाई वे, मेडिकली भी आपकर ज्यादा डिस्कॉलिफाई वे, अब दोस्तो बात आती है कि जो बच्चे क्वालिफाई हो चुके हैं, उन बच्चों का कब तक आपका फाइनल रिजल्ट आएगा, दोस्तो जो रिजल फाइनल है वो अगस्त एंड तक क्या सितम्बर फस्स तक तो Bill Budd बना गे हैं वो अलग लग ट्रेनिंग सेंटर बनाए गे हैं अलग लग passionate के बीच आपकी ट्रेनिंग सुरू हो जाएगी यानि कुल मिला के कहें जो आने वाली दिवाली मैं आप से सुरू से यही बात बोलता था कि इस बढ़ती में कंपेडिशन बहुत कम रहेगा वही चीज आपको देखने को मिल लिए यानि दोस्तों जो भरती की आपकी इस बार जो आपकी ट्रेनिंग पर किरिया है एंक के समय आप जो दिवाली होगी उसमे आप ट्रेनिंग में रहेंगे जो बच्चे कौऑ लीफाय हो चुकत है जो बच्चे झाल झाल